दोस्तों happiness, खुसी, किसे चाहिए नहीं होती, हर कोई इनसान नैनत करता है, किस के लिए? खुसी के लिए, happiness के लिए हमको सब कुछ मिल जाता है, पैसा, दौलत, लेकिन खुसी नहीं मिलती। हुसी हासिल करने के लिए, हमें क्या करना चाहिए? तो खुष रहने के लिए अच्छा तरीका है, कि दुनिया के सबसे खुष इसान से टिप्स ले. अब आप सोच रहे होंगे, कि दुनिया का सबसे खुष इसान کौन है? तो दुनिया का सबसे खुष इसान Matthew Record है, जो नेपाल में रहने वाला एक मौंक है यह दुनिया का सबसे खुस इनसान का जाता है दोस्तो वेग्नानिक उन्हें इन पर धियान लगाते वक्त करीब 256 डिवाइस लगाए और धियान के दोरान होने वाले उनके दिमाग की हरकतों को ना पा यानि चेक किया दोस्तो वेग्नानिक इस रिसर्च से हैरान हो गए कैसे इस इनसान का दिमाग बिलकुल सांत है इससे पहले धर्ती पर दिमाग को कभी इतना सांत नहीं देखा गया दोस्तो मैथ्यू रिकर्ड मूल फ्रांस के निवासी है इनका जन्म 15 फरवरी 1946 को हुआ था इनके पिता का नाम फ्रांस रेवल जो प्रख्यात फीलोस ओपर थे और उनकी माता का नाम ना है जो एक प्रकार के चित्रकार थे और तिब्बती बुध से तुलना रखते थे जिनके कारण मैथ्यू रिकर्ड पर माता का आध्याद्मिक प्रभाव देखने को मिलता है बेगनानी की पढ़ाई पूरी करने वाले मैथ्यू रिकर्ड 1972 में डॉक्टर एट थिसिस में पिएच ली की पूरी की थी दोस्तों पिएच ली की पढ़ाई पूरी करने के बाद आगे का जो जीवन है वो सांतिकी तलास में वो भारत चले आए अभी वो निपाल में गुमबाबे में रहते हैं मैथ्यू रिकर्ड के इस्तियान और तरंगों के कारण उन्हें दुनिया का सबसे खुस इंसान बनाता है मैथ्यू रिकर्ड ने अपने खुसी के जो राज है वो दो पुस्तक में भी लिखकर प्रकासित किया है कि जब इंसान खुद के बारे में यानि अपने बारे में सोचना बंद कर दे तो निश्चित है कि वो सुख प्राप्त कर सकता है जब कोई इंसान अपने बारे में छोड़कर दुसरों की भलाई और दया के बारे में सोचता है तो उसे कहीं न कहीं मन की सांती मिलती है उनका कहना है कि हर किसी को अलग-अलग बात से खुसी मिलती है बस हमें अपने दिमाग को 15 मिनित तक उस खुसी को प्रदान करना है यानि हासिल करना है दोस्तो आपके पास है खुस रहने का बहतरी टिप तो देर किस बात की आज से ही इस पर अमल करिए दोस्तो ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर देखे आई होप आपको ये वीडियो इन्फोर्मेटिव लगी होगी अगर आप मेरी यूट्यूब चैनल पर नए है तो राजवाला फैक्स को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करें आप सभी का दिल से देखे